kyaaapjaante hai 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस क्यों मनाते हैं? विश्व पर्यावरण दिवस की शुरुआत 1972 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा आयोजित एक सभा के कारण हुई। kyaaapjaante hai 5 जून को इंग्लैंड और नीदरलैंड 1507 में व्यापारिक समझौते पर सहमत हुए। kyaaapjaante hai दोस्तों कि 5 जून को मुगल साम्राज्य का शासक औरंगजेब सोलह में आधिकारिक रूप से दिल्ली की गद्दी पर बैठा। kyaaapjaante hai दोस्तों, महान वैज्ञानिक आइजैक न्यूटन ने 5 जून 1661 में कैम्ब्रिज के ट्रिनिटी कॉलेज में दाखिला लिया था। kyaaapjaante hai बेंजामिन फ्रैंकलिन ने यह दर्शाने के लिए 5 जून सत्रह सौ बावन में पहली बार पतंग उड़ाई कि बिजली विद्युत का एक स्रोत है। kyaaapjaante hai ग्रीक की स्वतंत्रता की लड़ाई के दौरान तुर्कों ने एक्रोपोलिस और एथेंस पर 1827 में 5 जून को ही कब्जा किया था। kyaaapjaante hai दोस्तों, अमेरिका में फिलाडेल्फिया और बाल्टीमोर के बीच 1846 में टेलीग्राफ लाइन की शुरुआत की गई। और दोस्तों आपको बता दूं कि अपने भारत देश में बॉम्बे में 5 जून को अठारह सौ बयासी को एक भारी तूफान और बाढ़ आई थी, जिसमें करीब 1 लाख लोगों की मौत हो गई थी। आप जानते हैं दोस्तों, अमेरिका की जो नौसेना है उसने क्यूबा पर 5 जून 1912 में तीसरी बार हमला किया था। वहीं डेनमार्क ने 5 जून 1915 को अपने संविधान में संशोधन कर पहली बार महिलाओं को वोट देने का अधिकार दिया था। अर्नेस्ट अलेक्जेंडरसन ने 5 जून 1924 में अटलांटिक महासागर के पार पहला फैक्स भेजा, जो भी 5 जून को ही भेजा गया था। 5 जून को अमेरिका ने 1942 में बुल्गारिया, हंगरी और रोमानिया के खिलाफ युद्ध की घोषणा की थी। kyaaapjaante दोस्तों, 5 जून को ही उन्नीस सौ तिरपन में डेनमार्क ने अपने संविधान को अंगीकार किया था। जी हाँ दोस्तों, kyaaapjaante hai इजराइल ने 5 जून उन्नीस सौ सड़सठ को मिस्र पर हमला कर उसके करीब 400 लड़ाकू विमानों को नष्ट कर दिया था। जी हाँ दोस्तों, kyaaapjaante सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति मिखाइल गोर्बाचोव को 5 जून 1990 को नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। जी हाँ, आप जानते हैं ताइवान ने अपनी पहली क्रूज मिसाइल का 5 जून 2005 में सफल परीक्षण किया गया। जी ये देखिए, अमेरिका ने भारत व चीन को 5 जून 2008 को निगरानी की सूची में डाल दिया था।
पाकिस्तान के प्रधानमंत्री नवाज़ शरीफ ने 5 जून 2013 को शपथ ली थी। भारत ने सबसे भारी rocket G S L V mark three D one का 5 जून 2017 में सफल परीक्षण किया था। जी हाँ, kyaaapjaante hai एप्पल ने एप्पल सेकंड कंप्यूटर को 5 जून 1977 में पहली बार पेश किया था।